इसी बाते हैं जो आप कपिल शर्मा के बारे में बिलकुल नहीं जानते। कपिल के struggling days कपिल ने अपना career as theater artist शुरू किया था और college से graduate होने के बाद वो part time theater सिखाया करते थे। अपने struggle के दिनों में उन्होंने PCO में भी job की है। और पंजाबी chorus group का हिस्सा भी रह चुके हैं जिसमें एक show के लिए उन्हें 300 मिला करते थे। ऐसा करते करते कपिल ने 10 साल तक struggle किया। फिर अपने father की death के बाद उन्होंने मन बना लिया कि वो theater और singing की जगे stand-up comedy करेंगे। इसी वजह से उन्होंने पंजाबी comedy show हंस्ते रहो में हिस्सा लिया और उसके बाद कपिल दे great Indian laugh challenge के लिए audition दिया जिसमें उन्हें reject कर दिया गया। पर कपिल ने हार नहीं मानी और एक बार दोबारा audition दिया और इस बार उनका show में selection पक्का हो गया। कपिल उसके winner रहे और उसके बाद से ही उनका career चल पड़ा। कपिल की priority शुरुआत के दिनों से ही कपिल ने अपनी family को first priority दी है। कपिल के father को cancer था। उनके इलाज के पैसे जमा करने के लिए कपिल दिन में तीन different jobs किया करते थे। कपिल ने एक interview में बताया था कि उनकी life का वो सबसे मुश्किल time था। क्योंकि वो जितनी भी मेहनत कर रहे थे उतने से भी उनके father का इलाज नहीं करवा पा रहे थे। कपिल के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो अपने father को hospital में private bite दिला सके। कपिल ने अपनी पूरी कोशिश की पर वो अपने पिता को नहीं बचा पाए। फिर जब उन्होंने अपना career theater से comedy में shift किया तो उसके बाद भी उनकी पहले priority उनकी family ही रही। laughter challenge जीतने के बाद उन्हें जो भी पैसे मिले थे। उससे उन्होंने अपनी बहन की शादी करवाई। फिर जैसे जैसे वो अपने career में आगे बढ़ते रहे। जैसे जैसे वो अपनी मा के सारे सपने पूरे करते रहे। कपिल ने अपनी मा के लिए एक नया घर बनाया। उन्हें कई foreign trips पर लेकर गए। और साथ ही साथ उन्हें इंडस्ट्री के सारे मशहूर celebrities से भी मिलवाया। जिसमें से एक थे शाहरुक खान जो उनकी मा के favorite actor। कपिल के career में कई controversies रही हैं चाहे अपने female actor के साथ बद तमीजी करना हो या अपने shoots को delay करना। कपिल पिछले कुछ time से comedy से ज्यादा इन controversies की वजह से news में रहे हैं। जैसे 2017 में कपिल शर्मा और सुनील ग्रोवर की लड़ाई की खबरें आई थी। जहां news में आया कि कपिल ने सुनील की तरफ जूता फेंक कर मारा था। इस controversy से कपिल के show और image को बहुत नुकसान पहुचा। इस incident के बाद सुनील और बाकी कई actor ने कपिल शर्मा को बीच में ही छोड़ दिया और कुछ time बाद show को भी बंद कर दिया गया। अब जब 2018 में कपिल अपना नया show family time with कपिल शर्मा से वापस आये ही थे, कि उन्होंने ट्विटर पर लालनी नाम के journalist को अब use किया। कपिल अभी ठीक state of mind में नहीं है। और अपनी बात को proof करने के लिए उनके पास कुछ proof नहीं है। डिप्रेशन फिरंगी movie के trailer launch के दौरान कपिल ने conference किया था, कि वो डिप्रेशन में थे और बहुत शराब भी पीने लगे थे। इसी वज़ा से उनके सारे shoots cancel हुए जिसके कारण वो और डिप्रेशन में चले गए। और recent उनका दुबारा कहना है कि वो depend हैं और उनका state of mind ठीक नहीं है। सबका मानना है कि इन सब चीजों के शुरुआत सुनील और कपिल की लड़ाई से हुई।